नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक नए वीडियो में। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे 75 days hard challenge SSC GD के बारे में। तो दोस्तों, आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैंने कैसे तैयारी की थी, आप कैसे तैयारी करें, इन्हीं सब बातों पर चर्चा करेंगे। और मात्र 75 दिन की तैयारी में आप कैसे ssc gd का एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं, इन्हीं बातों पे विशेष ध्यान रहेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, 75 दिन कैसे पढ़ें, तो आपको उसको डिवाइड करना है 15 15 15 15 दिन में। और सब्जेक्ट कितने होते हैं पहले जान लीजिए कि सब्जेक्ट आपके होते हैं 4, जीएस, हिंदी, मैथ, रीजनिंग। 4 सब्जेक्ट होते हैं। कितने कितने क्वेश्चन के आते हैं, 20, 20, 20 और 20, मतलब टोटल 80 नंबर आपके होते हैं क्वेश्चन के। और अगर एक क्वेश्चन 2 नंबर का है तो आपके टोटल कितने नंबर हो गए, 160। फाइनल कट ऑफ हम लोग का 160 नंबर पे होता है। तो दोस्तों, अब हम बात करें 160 में हमारा कितना नंबर सही होना चाहिए, कितने क्वेश्चन सही होना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदी के लिए। तो अगर हिंदी में बात करें हम, तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि कितने चैप्टर से हमको पढ़ाई करनी है। तो मात्र दोस्तों 6 चैप्टर है इसके, मतलब है तो 7, लेकिन मान के चलिए 6, जैसे विलोम, फिर उसको दूसरा आता है वर्तनी या वाक्य शुद्धिकरण, वर्तनी अथवा वाक्य शुद्धिकरण। तीसरा आपका होता है रिक्त स्थान, चौथा होता है पर्यायवाची, फिर पांचवा होता है आपका समानार्थी, छठवां होता है आपका मुहावरा। तो दोस्तों आप खुद देखिए, मात्र 6 चैप्टर पढ़ के आप 20 के 20 क्वेश्चन आप सही कर सकते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन आते हैं इसमें। और अगर बात की जाए, अगर मान लीजिए ठीक है, आपके पास कितने दिन है, पचहत्तर, पचहत्तर दिन है आपके पास। 75 दिन में आप एक चैप्टर को 3 दिन दीजिए, एक चैप्टर को आप 3 दिन देंगे तो टोटल कितने दिन होंगे, छः, छः तरीके अट्ठारह, अट्ठारह दिन में आप हिंदी एक बार कंप्लीट कर लेंगे। मतलब आज हिंदी के जो भी चैप्टर हैं मात्र 18 दिन में आप उसको कंप्लीट कर लेंगे। फिर भी आपके पास अभी 75 में से बहुत दिन बचे हैं, मतलब मान के चलिए आपके अभी भी 50 दिन लगभग बचे हैं, और 50 दिन में आप हिंदी को पुनः 2 बार भी पढ़ सकते हैं। तो आप सबसे पहले ये काम करिए कि हिंदी के जो भी चैप्टर हैं उनको जैसे आज विलोम उठाइए तो लगातार तीन दिन तक मात्र विलोम पढ़िए, कुद्दी कुद्दा वाला कार्य नहीं करना है। मतलब आज विलोम उठाएं, तीन दिन तक लगातार विलोम पढ़ेंगे, उसके बाद विलोम खत्म होने के बाद फिर आप पढ़िए वर्तनी अथवा वाक्य शुद्धि। वर्तनी जैसे आपको पता ही होगा, उज्ज्वल जैसे आ जाता है कभी कभी, उज्ज्वल, तो क्या सही है दोस्तों इस टाइप का। तो इसमें क्या लिखा रहता है, सही आंसर है उज्ज्वल। फिर उसका सन्यासी होता है, तो सन्यासी आपको पता होगा ये ऑप्शन में रहता है, बहुत लोग इसको मार देते हैं, लेकिन सन्यासी में ध्यान देने से ऊपर बिंदी रहता है। तो ये होती है वर्तनी। और वाक्य शुद्धि भी इसी तरह का होता है। वाक्य शुद्धि में भी ऐसे क्वेश्चन रहते हैं, उल्टे सीधे दिए रहते हैं, उनको आपको कभी-कभी अरेंज करना रहता है, कभी-कभी बताना रहता है कि इसमें त्रुटि है कि नहीं है। तो ये तो हो गई हिंदी की बात। रिक्त स्थान आप पिछले सालों के क्वेश्चन से भी रिपीट कर सकते हैं। गूगल पे आप सर्च करेंगे SSC GD previous year question paper in Hindi, उसके बाद आपको पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। पचपन से छप्पन पीडीएफ आपके मिल जाएंगे क्रोम पे, तो आप उसको डाउनलोड कर लीजिए। पूरा हिंदी जो भी दिया हुआ है, मुहावरा दिया है, पर्यायवाची, उसको विलोम सब आप पढ़ लीजिए। इससे आपके रिक्त स्थान, पर्यायवाची, समानार्थी, मुहावरे सारे क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद आदित्य पब्लिकेशन हो उससे, या फिर कोई भी पुस्तक हो उससे आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो अगर हिंदी की बात की जाए तो अठारह दिन में आप एक बार हिंदी कंप्लीट कर लेंगे। मतलब अगर मेरी तरह रणनीति बनाएंगे तो दोस्तों रणनीति इसी तरह की बनानी है, क्योंकि नौकरी आप अपने लिए नहीं अपनी फैमिली के लिए करना चाहते हैं। अगर फैमिली को खुश रखना है तो दोस्तों आपको पढ़ना ही पड़ेगा। एक बार नौकरी पा जाएंगे ना तो आपके नात रिश्तेदार सारे प्रसन्न हो जाएंगे आपसे, कुछ तो ऐसे जो जलने भी लगेंगे। तो जलाना नहीं है, बस आपको दिखाना है कि हाँ आप किसी काबिल हैं, आपके अंदर काबिलियत है, उसको आपको दिखाना है। तो इसी के लिए आप एकदम मन से पढ़ाई करेंगे तभी हो पाएगा दोस्तों। ये तो हो गई हिंदी। हिंदी में इसके अलावा कुछ भी नहीं आता है। पहले गद्यांश आता था, लेकिन जब क्वेश्चन कम हो गया, पहले पच्चीस क्वेश्चन आता था तो पाँच क्वेश्चन गद्यांश के होते थे। अब गद्यांश नहीं आता है क्योंकि क्वेश्चन भी कम हो गए हैं। तो बस आपको केवल सात से छः से सात चैप्टर पढ़ना है। तो क्या इतना भी नहीं करेंगे आप? इतना तो करना पड़ेगा। ये हो गई हिंदी की बात। अब हम बात करें जीएस। तो जीएस में दोस्तों सिलेबस बहुत बड़ा है, लेकिन आपको क्या क्या पढ़ना है। सबसे अच्छे प्राचीन इतिहास में आप उठाइए सिंधु घाटी सभ्यता, फिर उसके बाद जैन धर्म, बौद्ध धर्म, उसके बाद आपके मगध का उत्कर्ष, महाजनपद, इनसे क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद फिर आप आएंगे मेडिवल हिस्ट्री में। तो मेडिवल हिस्ट्री में आपका दिल्ली सल्तनत, मुगल काल, गुप्त काल, बहमनी साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य, इनसे क्वेश्चन आते हैं। फिर अगर बात की जाए आधुनिक भारत में, तो आधुनिक भारत में दोस्तों आप एट्टीन फोर्टीन चलिए 1857 से ही मान के चलिए कि 1950 तक, 1857 से लेकर 1950 तक भी अगर आपको याद है तब भी क्लियर। लेकिन अगर आपको अच्छे से याद करना है और भी एग्जाम आपको देना तो आप सत्रह सौ सत्तावन मतलब प्लासी के युद्ध से लेकर के 1950 तक याद करना ही पड़ेगा। और ये आप सीक्वेंस में जैसे सत्रह सौ सत्तावन प्लासी का युद्ध ऐसे याद कर लीजिए, फिर उसके बाद सत्रह सौ चौंसठ बक्सर का युद्ध, फिर अठारह सौ सत्तावन प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, ऐसे याद करेंगे ना तो आपको बहुत आसानी से याद होगा। फिर उसको आप पढ़िए उन्नीस सौ पाँच बंगाल विभाजन, उन्नीस सौ सात सूरत विभाजन, उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ नौ। जब सीक्वेंस से याद करेंगे तो आपको बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा। अगर इस तरह की वीडियो चाहिए तो हम कमेंट कर दीजिएगा, हम लेते आएंगे पूरे सन जो भी हैं आधुनिक भारत के, तो हम सीक्वेंस में अरेंज करके लेते आएंगे और आपको याद भी करा देंगे वीडियो में ही। तो आप जीएस मात्र इतना पढ़िए हिस्ट्री में। उसके बाद अगर ज्योग्राफी की बात करें, ज्योग्राफी में आप ब्रह्मांड, सौरमंडल पढ़िए, जितने भी ग्रह उपग्रह हैं इनको पढ़ लीजिए, सीक्वेंस में अरेंज करने के लिए जान जाइए। उसके बाद आप क्षोभ मंडल, स्थल मंडल, इन सब के बारे में जानिए। फिर भारत की नदियाँ, भारत के पर्वत, भारत के झील, वन्य जीव अभ्यारण्य, यूनेस्को में क्या क्या है प्रमुख धरोहर, इनको जानिए। विश्व में विश्व की राजधानियाँ, उनकी मुद्राएं, ये ऐसे ऐसे टॉपिक हैं जो आते ही क्वेश्चन हैं। उसके बाद अगर अर्थव्यवस्था में बात की जाए तो अर्थव्यवस्था में तीन चार टॉपिक हैं जो ज़्यादा, जैसे बैंकिंग सुधार में जो जो हुए हैं उसको पढ़िए, और क्रांतियाँ जो हैं उनको पढ़िए, पंचवर्षीय योजना इनको पढ़िए। ये तो हो गया आपके अर्थव्यवस्था। उसके बाद अगर साइंस की बात करें तो साइंस में मापन हुआ, लाइट हुआ, विद्युत हुआ, भौतिक विज्ञान से, केमिस्ट्री से अम्ल, क्षार, लवण, पीरियोडिक टेबल, ये इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर रासायनिक सूत्र ये इंपॉर्टेंट होते हैं। बायोलॉजी में, बायोलॉजी में आपको ह्यूमन बॉडी के पार्ट इस टॉपिक से, फिर ऊतक से क्वेश्चन आते हैं, कोशिका से क्वेश्चन आते हैं। तो ऐसे ऐसे पढ़ेंगे आप, एक एक चैप्टर उठाएंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा। अब सोचें आप एक सीक्वेंस में पूरा याद कर लें तो नहीं हो पाएगा दोस्तों आपको। ठीक है, मान लीजिए कभी रक्त पढ़ना है तो रक्त का यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए या फिर किताब से आप पढ़ लीजिए कि रक्त के वर्ग की खोज किसने की थी, फिर रक्त वर्ग होते कितने प्रकार के हैं, और रक्त क्या कार्य करता है, हीमोग्लोबिन क्या कार्य करता है, रक्त की कमी से होने वाले रोग कौन कौन से हैं, विटामिन की कमी से होने वाले रोग कौन कौन से हैं। तो आप सीक्वेंस में एक एक सीरियल वाइज याद करेंगे तो आपको याद होता जाएगा। अब पॉलिटी की बात करें तो पॉलिटी में दोस्तों सबसे पहले तो आपको अनुच्छेद एक से लेकर के अनुच्छेद इक्यावन तक पूरा याद होना चाहिए, मतलब इसको भूलना ही नहीं। अनुच्छेद एक से लेकर एक सौ, अनुच्छेद एक से मात्र इक्यावन तक ये याद होना चाहिए। उसके बाद प्रमुख अनुच्छेद, प्रमुख प्रमुख अनुच्छेद केवल याद करना है। फिर समितियां याद करना है, विदेशों से जो लिए गए हैं संविधान में उनको याद करना है, अनुसूचियां याद करना है और संविधान संशोधन याद करना है, पंचायती व्यवस्था, उसके बाद राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक, महान्यायवादी, और मात्र इतना अगर याद करेंगे तभी आपके ये मान लीजिए कि क्वेश्चन टैकल हो जाएंगे। और यूपी स्पेशल की अगर बात कीजिए, मान लीजिए यूपीएसआई, यूपी पीसीएस की एग्जाम देंगे या फिर ssc gd का भी एग्जाम देंगे तभी अगर आ सकता है यूपी से राजधानी के बारे में, यूपी का राष्ट्रीय पुष्प के बारे में, तो इनको भी आप याद कर लीजिए। यूपी स्पेशल भी बहुत ही आसान होता है। तो ये हो गए आपके जीएस के सेक्शन के बारे में। जीएस बहुत बड़ा है, लेकिन अगर आप छोटा छोटा करके टुकड़ों में याद करेंगे तो आसानी से आ जाएगा। जैसे दिवस एवं उसके समारोह, इससे क्वेश्चन कई बार आते हैं, आप देख लेंगे प्रीवियस ईयर, तभी आपको क्लियर हो जाएगा कि यहाँ आते हैं क्वेश्चन। ये हो गए आपके जीएस भी पूरे हो गए। वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि साइड में पूरा जीएस के जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको लगा दें। अब बात की जाए मैथ में, तो दोस्तों मैथ में बहुत ही कम चैप्टर है, मैक्सिमम पंद्रह चैप्टर मैथ के हैं। अगर आप एक चैप्टर पे चार दिन देंगे तो साठ दिन में आपका मैथ कंप्लीट हो जाएगा। साठ दिन में मैथ कंप्लीट हो जाए फिर भी आपके पास पंद्रह दिन का टाइम बचेगा। तो मैथ पे आपको एक चैप्टर को चार दिन पढ़ना है। जैसे इसमें आता है लाभ हानि, लाभ हानि आप शुरू करिए तो लगातार चार दिन तक केवल लाभ हानि पढ़िए, मान लीजिए तीन दिन में लाभ हानि खत्म हो जाएगा, फिर भी चौथे दिन आप लाभ हानि का प्रैक्टिस करिए। लाभ हानि हो गया, परसेंटेज हो गया, S I and C I हो गया, मतलब चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, अनुपात समानुपात, औसत हुआ, संख्या पद्धति। और संख्या पद्धति में क्या क्या भिन्नात्मक जो होता है दोस्तों सवाल, दशमलव, उसके बाद भागफल, भाजक, इस तरह के सवाल। उसके बाद साझेदारी वाला सवाल आता है, पार्टनरशिप, जिसमें दो दोस्त किसी व्यापार को शुरू करते हैं, पैसे लगा देते हैं, लेकिन कोई दोस्त एक साल पहले ही निकाल लेता है, इस तरह के सवाल। फिर पाइप और टंकी का सवाल, कार्य और समय का सवाल, उसके बाद नाव धारा, रेलगाड़ी का समय, रेलगाड़ी चाल, समय, दूरी, इस तरह के क्वेश्चन। मेंसुरेशन से भी एक क्वेश्चन आते हैं। तो मैक्सिमम आपके पंद्रह चैप्टर आते हैं। अगर एक चैप्टर को आप चार दिन पढ़ेंगे तो साठ दिन में आपका पूरा मैथ्स क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों मैथ को आपको छोड़ना नहीं है, ना ही मैथ को छोड़ना है, ना ही मैथ से डरना है, क्योंकि आपके बीस क्वेश्चन आते हैं। जितना आपके लिए हिंदी इंपॉर्टेंट है उतना ही मैथ इंपॉर्टेंट है। मैथ को आप साथ लेकर नहीं चलेंगे तो आप कहीं ना कहीं एक या दो नंबर से लटक जाएंगे। तो मैथ आपको साथ साथ लेकर चलना है। तो डेली दो घंटे मैथ पढ़िए, ठीक, दो घंटे मैथ, दो घंटे रीजनिंग, दो घंटे हिंदी और दो घंटे जीएस। और एक दिन में मात्र एक टॉपिक खत्म करिए मैथ का, एक दिन में एक टॉपिक जीएस का, और एक दिन में एक टॉपिक खत्म करिए हिंदी का, बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। उसके बाद रीजनिंग की अगर बात करें तो रीजनिंग में पिछले सालों के पेपर लगाइए, फिर देखिए उसमें कौन कौन से क्वेश्चन आपके नहीं ले। जैसे उसमें होता है रक्त संबंध, कभी कभी रक्त संबंध से क्वेश्चन थोड़ा टफ आ जाते हैं, उसको देख लीजिए। फिर सिटिंग अरेंजमेंट आते हैं, कोडिंग डिकोडिंग आता है, लुप्त संख्या ज्ञात करने के लिए आता है, नॉन वर्बल से भी आते हैं, फिर पासा आता है, कैलेंडर आता है, घड़ी आता है। तो जो क्वेश्चन आपको लगे कि आपके लिए कठिन है उसको आप सबसे पहले शुरू करिए, क्योंकि जब ज़्यादा समय रहेगा तो आप उसको जब अटेंड करेंगे तो आपको मोटिवेट मिलेगा, और आप मोटिवेट होंगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा समय उस पर देंगे। तो कोशिश करिए, मान लीजिए आज आप शुरू कर रहे हैं तो दो घंटे सबसे पहले आप विलोम पढ़िए, ठीक, फिर आप जीएस शुरू करें तो दो घंटे आप इतिहास पढ़िए, मैथ आप शुरू करें तो सबसे पहले मैथ में परसेंटेज उठाइए, मैथ का परसेंटेज आप पढ़िए दो घंटे। उसके बाद रीजनिंग, रीजनिंग में सबसे पहले आप कोडिंग डिकोडिंग से शुरू करिए। कोडिंग डिकोडिंग खत्म हो जाए उसके बाद फिर आगे बढ़िए। तो दोस्तों दो दो घंटे आपको डेली समय देना है। तो अगर आप आठ घंटे पढ़ते हैं तो आपके मैक्सिमम पचास दिन में आपके सारे कंप्लीट हो जाएंगे। पचास दिन में अगर कंप्लीट हो गए, आपके पास बचा पच्चीस दिन। पच्चीस दिन में क्या करना है दोस्तों, लास्ट के पच्चीस दिन में आपको पच्चीस प्रैक्टिस सेट लगाने हैं। पच्चीस प्रैक्टिस सेट अगर आप लगा ले रहे हैं, फिर उसमें जो क्वेश्चन गलत हो रहा है उसको आप नोट डाउन कर लीजिए, फिर उसी का रिवीजन करिए। उस पच्चीस सेट को पचास बार लगाइए। पचास बार का मतलब पच्चीस बार, पच्चीस बार लगा दिए, फिर दोबारा लगा दीजिए, पच्चीस तो पचास हो गया। तो मतलब आप एक ही पुस्तक को दो बार पढ़िए प्रैक्टिस सेट। तो अगर आप उसको दो बार लगा लेंगे तो उम्मीद है कि क्वेश्चन उसी में से आपके ज़्यादातर आ जाएंगे। और बाकी जो पिछला आप रिवीजन कर रहे हैं उसको लगातार रिवीजन करते रहिए जब तक एग्जाम आपका हो ना जाए। अब पचहत्तर दिन में आपको लगातार दोस्तों यही करना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।